हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Kaizen Innovation यूट्यूब चैनल में। और आज हम डिस्कस करेंगे कि कॉन्फिडेंस ईमेल कैसे send कर सकते हैं gmail ऐप की मदद से। तो दोस्तों जो दोस्तों ये जो कॉन्फिडेंशियली ईमेल होता है उसका यूज़ क्या होता है? उसका यूज़ ये है दोस्तों कि आप जब भी ईमेल send करते हो, ठीक है, तो उसके ऊपर आप पासवर्ड लगा सकते हो, ठीक है, कि सामने वाला बंदा जैसे ही ओपन करे तो सबसे पहले पासवर्ड मांगे और वो पासवर्ड से ही वो ईमेल ओपन हो। सेकेंड थिंग, आप कोई भी अटैचमेंट भेजते हो तो वो अटैचमेंट ओनली व्यू कर सकता है, वो भाई डाउनलोड नहीं कर सकता, ठीक है। तीसरी बात, क्या आप डिसाइड कर सकते हो कि उसकी साइड से ये ईमेल कब ऑटोमेटिक डिलीट हो जाए, ठीक है। तो इन ये जो कॉन्फिडेंस ईमेल है उनका इतने सारे पर्पस हैं यूज़ करने का, ठीक है। तो बहुत से लोग इसका यूज़ भी करते हैं। तो उसको कैसे करना है, कैसे इस हिसाब से सेटिंग करनी है, कैसे उसको send करना है, उन सभी के बारे में हम आपको आज पूरी जानकारी देने वाले हैं। तो इस वीडियो के साथ बने रहिएगा। तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों आज का नया ये एक इंटरेस्टिंग वीडियो। तो सबसे पहले हम gmail app के अंदर आ जाते हैं। यहाँ पे मैंने अपना gmail app को ओपन कर दिया है, ठीक है। मेरे पास यहाँ पे मैंने थ्री टू फोर अपनी gmail ID configure की हुई है, ठीक है। तो सबसे पहले मैं अपना एक ईमेल राइट करता हूँ कि जो मेरे को ईमेल लिखना है, ठीक है। तो यहाँ पे मेरा ईमेल आईडी आ रहा है जो मैंने सिक्योरिटी पर्पज़ के लिए हाइड किया हुआ है। यहाँ पे टू में एक दूसरे सामने वाले का ईमेल आईडी चाहिएगा, ठीक है। यहाँ पे सब्जेक्ट में डाल देता हूँ हेलो डियर, ठीक है। और यहाँ पे कंपनी में हेलो my friend, ठीक है। ये मेरा मैसेज हो गया, ठीक है। अब मैं यहाँ पे कुछ अटैचमेंट कर देता हूँ, लाइक कोई अच्छी सी पिक लगा देते हैं। वन सेकेंड, बस यहाँ पे थोड़ा सेटिंग करना पड़ेगा जो मैंने, ठीक है, यहाँ पे मैंने ये पिक को सेट कर लिया है, ठीक है। अब confidentially mode ऑन कैसे करना है उसी के बारे में हम बताएंगे। ये हमारा ईमेल टाइप हो गया रेडी कम्प्लीटली, ठीक है। अब हमें कॉन्फिडेंशियली ईमेल send करना है, तो हमें करना क्या है कि ये जो थ्री डॉटेड आ रहा है उस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करोगे तो इसके अंदर ये जो थर्ड नंबर का ऑप्शन है confidentially मोड, उस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करोगे, यहाँ पे ये पूरा एक अलग तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा, ठीक है, जिसमें सेट एक्सपायर, आप एक्सपायर भी सेट कर सकते हो। तो मेरे केस में मैं सिर्फ एक डेज रखता हूँ, ठीक है। रिक्वायर पासकोड, तो दोस्तों उसके अंदर होगा दो ऑप्शन आते हैं, एक स्टैंडर्ड आता है, एसएमएस पासकोड। मतलब स्टैंडर्ड में दोस्तों कि जब भी आप ईमेल send करोगे तो सामने वाला डायरेक्ट उसको ओपन कर सकता है, और आप यहाँ पे एसएमएस पासकोड करोगे तो उसमें क्या होगा, जिसको भी आप ईमेल कर रहे हो उसका मोबाइल नंबर आपको पता होना चाहिए, क्योंकि आगे हमें मोबाइल नंबर डालना होगा। उससे होगा क्या कि सामने वाला बंदा जैसे ईमेल को ओपन करेगा तो वहाँ पे उसके उस मोबाइल नंबर पे एक पासवर्ड भेजा जाएगा, एक ओटीपी भेजा जाएगा, तभी वो उस ईमेल को रीड कर पाएगा। तो ठीक है, यहाँ पे मैंने एसएमएस पासकोड रख देता हूँ, मैं आपको दिखाता हूँ कंप्लीटली किस हिसाब से हमें करना है, ठीक है। एसएमएस पासकोड सेट कर दिया, एक्सपायर वन डे कर दिया कंप्लीटली, यहाँ पे सेव पे मैं कर देता हूँ क्लिक। दोस्तों नीचे वो लिखा हुआ आ रहा है कंटेंट एक्सपायर, मतलब ये एक दिन के बाद इस तरह से रिमूव हो जाएगा, ठीक है। ये कंप्लीटली हो गया, अटैचमेंट हो गया, ईमेल राइट हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे सेंड पे मैं क्लिक करता हूँ। जैसे मैं यहाँ पे सेंड पे क्लिक करूँगा, यहाँ पे मिसिंग इन्फॉर्मेशन आ रहा है कि भाई आपने फ़ोन नंबर तो डाला ही नहीं है, यहाँ पे दो ऑप्शन देता है, का तो आप मोबाइल नंबर डाल दीजिए, add missing information, otherwise disable कर दीजिए। तो मैं ऐड मिसिंग इन्फॉर्मेशन डाल देता हूँ, ठीक है। यहाँ पे फ़ोन नंबर पूछ रहा है और यहाँ पे सामने वाले की ईमेल आईडी आ रही है, तो मैं यहाँ पे मैंने अपना मोबाइल नंबर कॉपी करके रखा हुआ था, तो जस्ट मैंने यहाँ पे इसको पेस्ट कर दिया है। वन सेकेंड होल्ड डाउन, ठीक है, डन। यहाँ पे मैंने अपना मोबाइल नंबर डाल दिया। विथ हमें मोबाइल नंबर जो डालना है वो मोबाइल नंबर प्लस आपका कंट्री कोड होना चाहिए। जैसा कि प्लस नाइन्टी वन वो अपना कंट्री कोड है, तो मैंने आगे डाला हुआ है, पीछे मेरा मोबाइल नंबर। यहाँ पे डन पे मैं क्लिक कर देता हूँ, ठीक है। तो मेरा मिसिंग इन्फॉर्मेशन हो गया है कंप्लीटली और ये सेंड बटन पे मैं रिटर्न अगेन क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे सेंडिंग लिखा हुआ आ रहा है, यहाँ पे सेंड भी हो चुका है। तो जो मैंने अब ईमेल आईडी डाली है उस ईमेल आईडी पे चलते हैं। तो यहाँ पे जस्ट मैं क्लिक करता हूँ और यहाँ पे ये ईमेल आईडी मैंने डाली थी, तो जस्ट मैं यहाँ पे मैं रीलोड करता हूँ। तो दोस्तों जो मैंने दूसरी ईमेल आईडी से जो मैंने मैसेज डाला तो वो यहाँ पे आ गया। जैसे यहाँ यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा तो हेलो डियर तो लिखा हुआ आ रहा है। दोस्तों देखना यहाँ पे यूज़र इंटरफेस जैसे ये लोड होता है तो किस हिसाब से देखता है, यहाँ पे आ गया verify ident verify identity to view this email you must be confirm this identity, one time passcode will be send. मतलब सेंड पास पासकोड पे मैं क्लिक करूंगा तब गूगल वाला मेरे मोबाइल नंबर पे, जो सामने वाले ने जो मेरा मोबाइल नंबर उसको पता था, जो मोबाइल नंबर डाला था उस मोबाइल नंबर पे मेरे को यहाँ पे वो एक ओटीपी भेजेगा। तो यहाँ पे मैं सेंड पासकोड पे कर देता हूँ क्लिक, ठीक है। यहाँ पे एंटर पासकोड, वेट कीजिए, एसएमएस देखिए यहाँ पे आ गया two zero six three double nine. चलो ये पासकोड है two zero six three double nine, ठीक है। और यहाँ पे सबमिट पे मैं क्लिक कर देता हूँ, ठीक है। आप दोस्तों देख सकते हो ये सबमिट पे मैंने क्लिक कर दिया था तो हेलो my friend ये मैसेज आ गया और ये इमेज अटैच किया होता है। यहाँ पे मैं जस्ट इस पर क्लिक करता हूँ तो ये इस तरह से इमेज अटैचमेंट हो रहा है। मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पे ये कहीं से भी ये मैं इसको डाउनलोड नहीं कर सकता हूँ, ठीक है। आप दोस्तों देख सकते हो यहाँ पे कोई डाउनलोड का ऑप्शन नहीं आ रहा है। मैं यहाँ पे बैक पे चला जाता हूँ और यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ तो दोस्तों आप देख सकते हो इसके अंदर मैं रिप्लाई कर सकता हूँ बट मैं फॉरवर्ड नहीं कर सकता आगे ईमेल को। जो दूसरे जो नॉर्मल ईमेल का बिहेवियर होता है उसके अंदर हम ईमेल को आगे फॉरवर्ड भी कर सकते हैं, बट यहाँ पे हम मैं सिर्फ रिप्लाई कर सकता हूँ, आगे फॉरवर्ड भी नहीं कर सकता। और ये एक दिन के अंदर एक्सपायर हो जाएगा, मतलब ऑटोमेटिक डिलीट हो जाएगा। यहाँ पे लिखा हुआ नीचे आ रहा है। इस तरह से हम कॉन्फिडेंस से ईमेल सेट कर सकते हैं with SMS passcode. अगर कुछ भी समझ में ना आया, किसी भी तरह की परेशानी हो तो टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। हमारे वीडियो के कमेंट बॉक्स में डाल दीजिएगा, हम ज़रूर से आप लोगों की मदद करेंगे। हेल्प करते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। So thank you guys to watching my video, bye, take care. मिलते हैं नए वीडियो के साथ।